Hello दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल electrical UP में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ये है Washing Machine का कंडेंसर और इसको कैसे चेक करते हैं। दोस्तों आपकी Washing Machine मंदी चलने लगती है बहुत ज़्यादा और कपड़े भी नहीं धो पाती है और नहीं सुखा पाती है, तो दोस्तों इनमें क्या वजह हो जाती है कंडेंसरों में, तो ये भी बताएंगे हम दोस्तों कि कंडेंसर में वजह हो जाती है या आपकी मोटर में वजह हो जाती है। जो उसकी मोटर को चेंज करा देते हैं दोस्तों कंडेंसर बिना चेक करे, तो आप ये समझ लेते हैं कि मोटर ख़राब हो चुकी है उसकी। दोस्तों ये बताएंगे कि मोटर किस लिए ख़राब होती है और कंडेंसर किस लिए ख़राब होता है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें और वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। दोस्तों ये है जो Washing Machine होती है उसका कंडेंसर। कोई सी भी Washing Machine हो, आपकी सेमी Washing Machine हो या दूसरी वाली हो, तो इसमें ये एक कंडेंसर लगाया जाता है। ये है डबल में, कुछ सिंगल में भी आते हैं दोस्तों, ये है डबल में और इसमें चार वायर हैं लगे हुए। तो दोस्तों इसको चेक कर कर दिखाएंगे हम ये सही है या नहीं। बिना मल्टीमीटर के आपको ये चेक कर कर दिखाएंगे। और दोस्तों आपको ये बताएंगे कि आपकी Washing Machine की मोटर मंदी चलती है तो क्यों आप मोटर को चेंज करा देते हैं। तो सारी बात बताऊंगा दोस्तों, वीडियो लास्ट तक देखते रहें। तो सबसे पहले हम इस Washing Machine के कंडेंसर को चेक करते हैं और आपको ये भी बताते हैं कि कौन से तार धोने वाली में लगाने चाहिए हमें और कौन से तार सुखाने वाली मोटर में लगाने चाहिए। तो चलिए हम ऐसे ही इसको चेक कर कर बताते हैं। तो दोस्तों हमें क्या करना है, चेक करने के लिए एक इस तरह का बोर्ड ले लेना है। दोस्तों बोर्ड ले लिया, अब हम क्या काम करेंगे, इसको छील लेंगे तारों को यहाँ से और फिर दोस्तों छील कर हम इसको चेक कर कर दिखाएंगे। बस वीडियो को देखते रहें दोस्तों लास्ट तक, तभी आपको पता चल पाएगा। तो दोस्तों ये छिल चुके हैं। एक दोस्तों इसमें ये चार कलर के तार हैं और चारों अलग-अलग काम करेंगे। दोस्तों हम इसको चेक करते हैं यहाँ से और इसमें लगा देना है, यहाँ इन तारों को इसमें लगाना है। तो देखते रहें दोस्तों, इस तरह से चेक करना है हमें। तो दोस्तों ये देख लिया आपने, इसको चेक कर लिया। अब इसको चेक करते हैं हम कि इसमें आवाज़ कैसी आती है। आवाज़ सुने दोस्तों, इसकी आवाज़ से ही पता चलता है।
तो दोस्तों ये देखते रहें, इनको कई बार चेक कर लें, इससे ही पता चल पाएगा। तो दोस्तों इसकी आवाज़ सुन ली आपने, हल्की है बहुत कम, और इसकी दोबारा आपको फिर सुनाते हैं आवाज़ कैसी है। देख लीजिए यहाँ पे। तो दोस्तों ये देख लीजिए आपने, इसकी आवाज़ जो है यहाँ पे नीले की और लाल की ज़्यादा है और इसकी कम है। तो दोस्तों ज़्यादा जो साइड में इधर चिटकारियाँ निकल रही हैं दोस्तों, तो ये वाले तार लगाने हैं धोने वाली पे, और सुखाने वाली पे ये तार लगाने हैं। और दोस्तों ये भी देख लेते हैं ये कितने एम एफ डी का है। तो दोस्तों ये लिख रहा है यहाँ पे ये साढ़े नौ एम एफ डी का है, नौ पॉइंट फाइव एम एफ डी का है दोस्तों ये Capacitor. और दोस्तों आपकी कुछ Washing Machine में इससे ज़्यादा भी एम एफ डी के आते हैं Capacitor और कम भी आते हैं। दोस्तों अब मैंने आपको Washing Machine के बारे में बता दिया कंडेंसर के कैसे चेक किया जाता है। दोस्तों सभी कंडेंसर को आप इस तरीके से ही चेक कर सकते हैं। ये है फ़ैन का कंडेंसर जो घरों में लगाए जाते हैं फ़ैन हवा वाले उसका। तो दोस्तों उसका भी कंडेंसर ऐसे ही चेक किया जाता है जैसे हम आपको कर कर बताएंगे इस वीडियो में। तो हम इसको भी चेक करते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों ये देख लीजिए, ये भी कंडेंसर बिल्कुल ठीक है। और दोस्तों ख़राब होने का इसका कैसे पता चलता है, जैसे हमने इसमें तार लगाया दोस्तों यहाँ पे, और इसमें नहीं बोलेगा ये, ये जो आवाज़ आ रही है ये आवाज़ नहीं आएगी दोस्तों अगर ये कंडेंसर ख़राब है। तो दोस्तों आप अपने ही घर पे इसको कंडेंसर को चेक कर सकते हैं। और दोस्तों आपकी जो मोटर होती है वो मंदी चलने लगती है और आप सोचते हैं मोटर ख़राब है, तो दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं होता है। सिर्फ ये जो आप कंडेंसर देख रहे हैं सिर्फ इसका ही खेल होता है। कुछ लोग क्या करते हैं कि आपकी Washing Machine की मोटर स्लो चल रही है, आवाज़ कर रही है, कुछ लोग उस मोटर को ही चेंज करा देते हैं। दोस्तों मोटर जो चलती है ये रनिंग कंडेंसर जो होता है इससे ही चलती है। दोस्तों ये रनिंग को उसकी ताकत देता है मोटर को और उससे ये चलती है। मोटर ऐसे ख़राब नहीं होती है जैसे आप समझते हैं। कुछ लोग कह देते हैं कि मोटर ख़राब है, Capacitor को चेक नहीं करा पाते हैं। तो दोस्तों ऐसा नहीं करें, आप इसको चेक करा लें और तभी आप मोटर को चेंज करें। कंडेंसर आपका सही है और मोटर मंदी चल रही है फिर तो आप मोटर चेंज करा सकते हैं, वरना आपकी मोटर मंदी चल रही है दोस्तों, स्लो चल रही है, आवाज़ कर रही है, तो पहले आप कंडेंसर को चेक कर लें, यही होती है इसकी ताकत। चाहे आपकी मोटर धोने वाली हो या सुखाने वाली हो दोस्तों, ये दोनों में काम करता है और बहुत ही अच्छे से ये मोटर को ताकत देता है। और ये कंडेंसर दोस्तों लगाया क्यों जाता है? ये इसलिए लगाया जाता है दोस्तों, जैसे कि आपकी Washing Machine की मोटर है और वो कपड़े धो रही है और या सुखा रही है, तो धोने वाली पर ज़्यादा लोड होता है और सुखाने वाली पर कम लोड होता है। तो दोस्तों उसको ये पावर देता है Capacitor, तो इसकी मदद से वो मशीन जो है कपड़े धो पाती है अच्छे से। ये समरसेबल की मोटर में भी लगाया जाता है दोस्तों, और जो कूलर होते हैं उनमें लगाया जाता है, फ़ैन होते हैं उनमें लगाया जाता है। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं कि Capacitor को लगाना ज़रूरी है। अगर हम Capacitor नहीं लगाएंगे तो दोस्तों कुछ भी चीज़ नहीं चल पाएगी। और दोस्तों देख लीजिए यहाँ पे इसके लिखा हुआ भी होता है रेड, ब्लू और लाइट ब्लू। यहाँ पे इसके कौन से तार कहाँ पे लगाने हैं दोस्तों, यहाँ पे जो चार लिख रहा है, ये चार वाली साइड ये है, ये चार वाली साइड जो लगानी है ये सुखाने वाली पे लगानी है और ये धोने वाली पे लगानी है। तो कंपनी की तरफ से इन पे लिखा हुआ भी आता है, जो सी साइड ज़्यादा हो तो उस साइड को आप धोने वाली पे लगा लें बिना चेक करे। अगर आप चेक कर कर लगाना चाहते हैं तो मैंने आपको चेक कर कर भी बता दिया कि Capacitor को कैसे लगाया जाता है और इसे कंडेंसर भी बोलते हैं। तो दोस्तों ये जो आवाज़ करती है Washing Machine ज़्यादा, ये जो आप वेल्ड देख रहे हैं Washing Machine की, ये चल रही है, ये आवाज़ करती है। अगर आपकी Washing Machine की वेल्ड टाइट है तो दोस्तों आवाज़ भी नहीं करेगी Washing Machine और बहुत बेहतरीन चलेगी। तो ये स्लो भी इसी वजह से होती है। तो दोस्तों यही थी जानकारी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप हमें comment बॉक्स में बता सकते हैं। दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल पर Washing Machine से रिलेटेड और भी बहुत वीडियो हैं, जाकर देखें। और ऐसी ही वीडियो पाने के लिए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें।